हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी लोग? मैं RK MAHTO आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने Exampur परिवार में। हम हैं Exampur कलम से क्रांति। तो जैसे कि आप लोग मेरे पीछे देख सकते हो क्या लिखा है कि government clears one I N R one point six four trillion revival package for BSNL। अब ये क्या है सर, इसके बारे में क्या चीज हमें बताने वाले हैं, सब चीज आप अभी आपको मालूम पड़ेगी। थोड़ा सा इसके बारे में मैं आपको पहले डिस्कशन करवा देता हूं। बीएसएनएल का नाम आप तो जानते ही हो, ठीक है, जैसे कि आप आइडिया यूज करते हो, एयरटेल यूज करते हो, जियो का सिम यूज करते हो, उसी तरीके से बीएसएनएल भी है, जो कि एक पीएसयू की कैटेगरी में आती है, यानी कि पब्लिक सेक्टर यूनिट की कैटेगरी में है। ये गवर्नमेंट की, लेकिन इसको पीएसयू कहा जाता है, पब्लिक सेक्टर यूनिट। और आप सभी लोग जानते हैं चीजें जैस-, जिस तरीके से प्राइवेटाइज हो रही है लगातार, तो इस चीज को ध्यान में रखते हुए कहीं ना कहीं ये डर था कि अब ये भी जो है पूरी तरह से ना डूब जाए या फिर हो सकता है कि खत्म होने की कगार पे ना आ जाए। तो अब जो है फाइनली अब एक नई खबर यह आ गई है कि गवर्नमेंट ने 1.64 ट्रिलियन, बात ट्रिलियन की हो रही है, ठीक है, मिलियन भी नहीं ट्रिलियन की बात हो रही है। तो इतना जो है रिवाइवल पैकेज दिया है, आ, किसको, बीएसएनएल को दिया है, ताकि वो दोबारा से खड़ा हो सके, राइट। तो एक बार मैं इसको पढ़ के आपको बता देता हूं कि क्या-क्या चीजें हैं यहां पे जानने वाली। देखो बेटा, अभी कैबिनेट ने हाल फिलहाल में कैबिनेट अप्रूव्स रुपीज 1.64 लाख करोड़, ठीक है, सिर्फ लाख की बात नहीं है, 1.64 लाख करोड़, ठीक है, इतना रिवाइवल पैकेज फॉर बीएसएनएल। यानी कि रिवाइवल का मतलब होता है पुनर्-, पुनर्जीवन देना, ठीक है, किसी को दोबारा रिवाइव करना, यानी कि नए सिरे से दोबारा से उसको खड़ा करना। तो package for BSNL expect it, uh, it to turn profitable by financial year 2026 to 27, यानी कि ये इतना अमाउंट देने के बाद ये एक्सपेक्ट किया गया कि जिस तरीके से आगे ये चीजें चलेगी, जैसे ये काम आगे करेगा, तो उसके अकॉर्डिंग देखा जाए तो 2026-27 तक में हमको ये एक कहीं ना कहीं एक प्रॉफिट वाला ही, आ, दिखाई देगा। तो मतलब हम इन शॉर्ट ये कह सकते हैं कि अब सरकार कहीं ना कहीं अब जो है हमको फैसिलिटेट करने वाली है इन चीजों से, यानी कि बीएसएनएल जैसी चीजों से, ठीक है, ताकि हम भी ज्यादा से ज्यादा इसका यूज करें और कस्टमर्स को ज्यादा फायदा हो सके इसका। जैसे कि आप लोगों को अभी रिचार्ज करवाना होता है एयरटेल का, आइडिया का, या बहुत सारे अलग-अलग सिम कार्ड्स हैं, तो उसका बहुत ज्यादा हैवी अमाउंट का रिचार्ज होता है। हो सकता है कि ये जब आएगी मार्केट में दोबारा से अच्छे खासे तरीके से लॉन्च होगी, तो हो सकता है कि आपको और ज्यादा बेहतर सुविधाएं मिले। तो रिवाइवल मेजर्स इंक्लूड Infusion of fresh capital for upgrading BSNL services. यहां पे मेरा सवाल आपसे है कि इन्फ्यूजन का मतलब क्या होता है। वैसे अगर आप पूछें तो बेटा यहां पे आप लोगों के लिए मैंने पूरा वोकैब लिखा हुआ है, सारा का सारा वोकैब यहां पे मैंने लिखा है जो भी इसके अंदर का इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो आप लोगों को चिंता करने की जरूरत नहीं है, पीडीएफ आपको मैं प्रोवाइड करवा दूंगा, ठीक है। तो इंक्लूड इन्फ्यूजन, इन्फ्यूजन का मतलब होता है किसी में योगदान देना, डालना, ठीक है। तो revival measure include infusion of fresh capital for upgrading, uh, upgrading BSNL services, allotting spectrum, de-stressing its balance sheet and, uh, and augmenting its fiber network by merging Bharat Broadband Nigam Limited BBNL, इसको मर्ज किया गया इसके साथ with the telco. The package will include a cash support of rupees कितना, तो 43,964 crore and non cash support of rupees 1.20 lakh crore, यानी कि एक तो कैश सपोर्ट और एक नॉन कैश सपोर्ट दोनों दिया गया। यानी अब इसके बारे में वैसे तो ज्यादा डिटेल आपको जीके वाले सर ज्यादा बेहतर बताएंगे, वैसे ये इवेंट उनको करना था लेकिन उनकी क्लासेस इतनी बिजी है कि मुझे करना पड़ा, तो सर ने कहा कि सर आप ऊपर ऊपर से बता दीजिएगा, बाकी इसकी पूरी डिटेल में कि बीएसएनएल को ऐसा क्यों करना, इतनी फंडिंग क्यों की गई और बीएसएनएल का इतिहास क्या है, तो चंदन सर आपको आगे इस सबका पूरा डिटेल में एनालिसिस करके बताएंगे, ठीक है। जल्द ही आज शाम तक वो एक इवेंट लेके आने वाले हैं इसके ऊपर। अच्छा, इसके अलावा इसके अलावा एक और चीज जो आपको जाननी चाहिए जो मैं आपके लिए लेकर के आया हूं वो क्या है बच्चे, यहां पे आप देख सकते हैं, एक मिनट, ये रहा। तो यहां पे गवर्नमेंट का ऑथोराइज्ड, यानी कि जो गवर्नमेंट का अप्रूवल के साथ ये जो लेटर है आप देख सकते हैं बेटा, पूरे सबूत के साथ मैं चीजें लेकर के आता हूं। तो cabinet approves revival package of BSNL amounting to rupees 1.64 lakh crore, ठीक है। और ये कब की खबर है बच्चों, तो ट्वेंटी सेवंथ जुलाई 2022, यानी कि आज की ही बात है, राइट। हाँ बिल्कुल बिल्कुल, यानी कि कल ये चीज हो चुकी थी तो भैया आज ये आ, आ गया हमारे सामने, ठीक है। तो telecom is the strategic sector, presence of BSNL in telecom market act as a market balance, BSNL play crucial role. Crucial का मतलब बहुत ही इंपॉर्टेंट, जरूरी, ठीक है, बहुत जरूरी रोल अदा करता है in expansion of telecom services in rural area, development and indigenous technology, disaster relief. अच्छा, यहां पे एक और भाई, मेरा तो मकसद था इसमें से और भी वोकैब निकाल के आपको देना। एक वर्ड आ रहा है इंडिजीनियस, अब यहां पे इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है स्वदेशी, यानी कि खुद का, खुद के देश में बनाया हुआ। और आप सब जानते हैं कि बीएसएनएल तो हमारा खुद का है, स्वदेशी है। बाहर की कंपनीज, जैसे अगर हम दूसरे अदर कंपनीज की बात करें, वी जो आपका वोडाफोन या दूसरी अदर जो भी है, ठीक है, तो वो हमारा प्राइवेट सेक्टर का पार्ट हो जाता है जो कि गवर्नमेंट से बिल्कुल अलग है, तो वो अपने प्रॉफिट पे काम करती है। जबकि ये जो आपका बीएसएनएल है, ये अपनी प्रॉफिट पे नहीं, आपको सर्विस देने पे काम करेगा। खैर, ये वीडियो को मैं ज़्यादा लंबा नहीं करूँगा, ये आपको बेटा इसका इसकी पीडीएफ आपको नीचे मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहाँ से आप इसको ले लीजिएगा, ठीक है। अभी क्लास को हम यहीं पे रखते हैं, मिलते हैं फिर अगली क्लास में। और ये वोकैबुलरी भी इसी के अंदर की है बेटा, पूरा आप उसको पढ़ोगे तो ये आपके काम आएगा वहाँ पे, ठीक है। अभी फ़िलहाल मैं क्लास को यहाँ रखता हूँ और इससे ज्यादा डिटेल में इसके ऊपर चंदन सर एक वीडियो लेके आएँगे, वहाँ पे आप जरूर जानिएगा, ठीक है। मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए सभी बच्चों को bye bye, take care, keep learning, keep growing. जय हिंद, जय भारत, लव you all बच्चों।